ये हैं लक्ष्मी मीडिया वेंचर्स और आप देख रहे हैं वोईस टीवी खबर सबसितेव नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कोमल गुपता वोईस टीवी पर आपका स्वागत है एक बेटे ने अपनी ही मापर किया हमला मा हुई गंभीर गायल और व्रद मा ने जला स्पताल में तोड़ा दम बता दे थाना बसई मोहमत पुटशेत्र अहलादी पुर का बताए गया है मामला फिलाल बेटे को लिया गया है हिरासत में उसका कहना है कि पीट पर मारा था और मा के घूम जाने की वज़ा से सर पर लग गई मोहरी आपको बता दे समर चोरी के मामले में पंचाइब में भी उक्त बेटे ने कहा गया था उससे बुरा भला फिर घर आने पर मा ने कहा तब किया उस पर हमला फिरोजबा थाना बसई मोहमद पुर शेत्र एहलादी पुर में एक बेटे ने अपनी ही मा को कपड़े धोने वाली मोहरी से वार कर गंभीर रूप से घायल कर दिया आनन फानन में उक्त व्रद्धा को जिलस पताल लाए गया लेकिन यहाँ चिकिस्सक ने प्रात्मे को उप्चार दिया और कुछ घंटों के बाद व्रद्धा ने धम तोड़ दिया फिलाल व्रद्धा के शब को पोस्ट मॉटम के लिए रखवाए गया है वहीं स्पी ग्रामीर राजिश कुमार ने बताया है कि आरूपी को हिरासत में ले लिया गया है बताते चले थाना बसई मुहम्मद पुर्शेत्र एहलादी पुर में एक युवक पर समर की चोरी का आरूप था जिसको लेकर गाओं में पंचाइद हुई जिसमें उसको बुरा भला कहा गया और उसके बाद वह घर गया तो माने भी उसको इसी को लेकर कुछ कहा और इस ब प्रणवानन में उपचार के लिए सरकारी ट्रॉमा सेंटर लाए गया जहां कुछ घंटों के बाद उसने दम तोड़ दिया एसपी ग्रामीर राजिश कुमार ने बताया है कि आरोपी बेटे को सुबा ही हिरासत में ले लिया गया था साथी वदाय की बेटे का कहना था कि समर्चोरी का मामला था पंचायत में लड़के को कुछ कहा गया और उसके बाद घर गया तो मा ने भी कुछ कहा जिस पर उसने कपड़े धोने वाली थपकी पीट परमारी और मा घूम गई जिससे उसके सर पर लग गई इसी कारणवा तो मेरे को दो जिए जाची बिंदी मही मिली एक पीट गई किन लोगों ने मारा है यह बतारे जो अमारत्चा में बड़ी भीया है चोरी की लगा रहे हुं कि ऐसी बाते है चोरी कारणव में मारा एक रिभ नावगा आ यह यह जाना गाए थाना इसाज़ा थाना रिजा जो इसमें किया लोग गाएोज़ती लिए लिए इसमीच कि पसकेman की लोग पट्रीर यह नपनुपत्र सबस्किब्द कदने लगाया इसमें एक भी याथी चलुन नाम है कई फिर वंड़ मना जल दो इनâte sausages मुह मुहमदपुर के ग्राम अहलादीपुर में आज करीब साड़े ग्यारे बजे एक लड़के ने अपनी मा को ही कपड़ा धोने वाले मंगुरी से सिर्पे चोट पहुंचाई थी बाद में उस महिला की अस्पताल में इलाज के दवरान मृत्त हो गई जो आरोपी उसका बेटा खुद का बेटा उसको गिरफतार कर लिया गया था सुबही गिरफतार कर लिया गया इसमें जो बाते शानवीन पर पाई गई कि लड़का कुछ बदमास किसम का है गाउं में चोरियों गरा किया था गाउवालों ने उसके उसमें पंजायत की थी उसको काफी डाटा डपता था इसके वाद जब घर पहुंचा तो माने भी उसको डाठा डप्टा कासुनी की इसी में गुष्य में आकर मा के उपर उसने कपडा दोने वाले मोंगरे से वार किया था जिससे वो उसका कहना है उसने सीर पे नहीं मारा था उसके कंदे पे मारा था लेकिन घूम गई जिससे उसके सीर पे चोटा गई अस्पताल में इलाज के दवारे उसके मिर्थ हुई है इसमें करवाई की जा रही गई